Hi friends, welcome to my channel. So आज मैं आपके लिए एक नया डेकोर लेके आई हूँ, जो कि आपको घर पे बैठे बैठे ही आप बना लेंगे। उसमें कुछ ज़्यादा लागत भी नहीं लगनी है। एक तरीके से बस आपको एक आई icecream sticks चाहिए, कलर चाहिए, बस हो गया। सो, हम स्टार्ट करेंगे अपनी icecream stick को। ब्लैक कलर मैंने यूज़ किया है। सो ब्लैक कलर से हम पहले इनको पेंट करेंगे। पेंट करने के बाद ये जब ड्राई हो जाएंगे फिर मैं आगे का प्रोसेस आपको बताती हूँ। सो, तब तक हम आपसे ये बात करेंगे कि आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि आप स्किप करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होनी ही होनी है इस डेकोर में। और ये डेकोर लिटरली मार्केट में जाएंगे तो आपको महंगा मिलने वाला है, और आप बनाएंगे तो हार्डली जो आपका icecream stick का कॉस्ट आने वाला है वही है, क्योंकि कलर्स तो आपके पास ऑलरेडी घर पे होंगे। सो कलर्स का इन्वेस्टमेंट वन टाइम है और काफ़ी टाइम चलेगा। icecream stick आप ले लोगे तो आपको चल जाएगा, क्योंकि वो ज़्यादा कॉस्टली नहीं है। और फेविकॉल की ज़रूरत है, या आप ग्लूगन यूज़ करना चाहते हो तो ग्लूगन यूज़ कर लो। सो, मैंने ये कलर किए हैं icecream stick. इसको ड्राई करने के लिए रख दीजिएगा, चुटकियों में नहीं सूखता है, सूख जाता है, बट टाइम आप दोगे थोड़ा तो ये अच्छा कलर आएगा। और ध्यान रखिए पोस्टर कलर से मत करिएगा, फैब्रिकल कलर्स जो होते हैं एक्रेलिक कलर उनसे करिएगा, उसके उससे उसमें शाइन बनी रहेगी। सो, हम पहला अपना हनी कॉब बनाना स्टार्ट करेंगे। हमने सिक्स स्टिक्स ले ली और हम इसको बना रहे हैं। तो बनाने में मुझे भी थोड़ा टाइम लगा समझने में, तो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि स्क्रॉल मत करिएगा, इसको बहुत आराम से समझिए, देखिए और वैसे ही स्टेप बाय स्टेप बनाइए। इजी है, एक बार आप समझ जाओगे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। नहीं समझोगे, स्क्रॉल करके देखोगे तो फिर आप नहीं समझ पाओगे और बहुत जल्दी गिव अप कर दोगे। तो प्लीज़ स्क्रॉल मत करिए, बहुत अच्छे से देखिए, समझिए और बनाइए, क्योंकि लिटरली मैंने इसको मार्केट में देखा था और इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने कहा इसको मैं क्यों ना अपने DIY का एक कलेक्शन रेडी करूं और अपने घर को भी डेकोरेट कर लूं, क्योंकि इसमें कॉस्ट ज़्यादा नहीं आनी है। ये वो मैंने जहाँ देखा था वो मेटल के स्टिक्स का था, बट मैं फिर से रिपीट करूँगी आपको, अपने हर डेकोर में रिपीट करूँगी, क्यों ढाई तीन हज़ार रुपये खर्च करने, क्योंकि आप ढाई तीन हज़ार रुपये खर्च करोगे ना, कुछ टाइम के बाद बोर हो जाओगे। अरे यार इतना टाइम हो गया इसको लगाए हुए, अब कुछ चेंज करना चाहिए। सो चेंज करने के लिए ना, उसमें प्रॉब्लम ये आने वाली है कि वो आपके ढाई तीन हज़ार आपको याद आएँगे और आप उसको लगा के रखोगे अपने घर में। अरे भाई क्यों लगाना है? icecream stick है, icecream stick से मैं इसको बना रही हूँ। तो मुझे हार्डली इसमें ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टी रुपीज़ का कॉस्ट आया, क्योंकि icecream stick की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लगने वाली है, इसलिए मैंने लिया। तो इसमें आपका हार्डली फिफ्टी रुपीज़ लगने वाले हैं तो फिर I think आपको नहीं लगेगा कि चलो हटाते हैं। तो प्लीज़ खुद से बनाइए, खुद का बनाया बहुत अच्छा लगता है सभी को और दूसरों को भी अट्रैक्ट करता है कि आप इतने इनोवेटिव हो, आप घर भी चला रहे हो, बच्चों को भी देख रहे हो, फैमिली भी संभाल रहे हो और इतने इनोवेटिव हो कि आप अपने घर को खुद से डेकोरेट कर रहे हो और अपने ही हाथ से बनाई हुई चीज़ों से डेकोरेट करने का मज़ा ही कुछ और होता है। उसमें एक अलग ही खुशी मिलती है कहेंगे। और जब कोई तारीफ़ कर देता है तब तो उस खुशी में चार चाँद लग जाते हैं। तो फिर उस खुशी को फ़ील करने के लिए खुद से बनाइए, पैसे बचाइए और घर भी सुंदर बनाइए। सो हमें कुछ इस तरह से रेडी कर लेना है हनी को अब अपना। मैंने इस तरह से रेडी किया है। सो आप भी रेडी करिए। इसमें थोड़ा ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि ध्यान रखिए, वो शेप डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। शेप अगर डिस्टर्ब हुआ तो फिर प्रॉब्लम जन मतलब होना ही होना है। तो शेप को डिस्टर्ब मत होने दीजिए। सो शेप अगर डिस्टर्ब होगा तो फिर बनने में प्रॉब्लम होगी। एंड then ना हमारा ये बन चुका है। एक मैंने पहले से ही रेडी करके रखा था जो आपने देखा ही होगा। सो, अब हम इसको पेस्ट करेंगे कुछ इस तरह से जिससे ये और भी अच्छा लगे। तो हमने इसको पेस्ट कर लिया है और ग्लू गन से ही मैंने यूज़ किया क्योंकि मुझे था फटाफट बनाते हैं। मुझे क्योंकि कहीं जाना था तो इसलिए मैंने फटाफट रेडी किया है। और अब ये आप देखोगे ये बहुत सुंदर लग रहा है। ध्यान रखिए स्टेप्स आप ना मत मिस करिए, स्क्रॉल मत करिए और अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिए और लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए। सो, मैंने इस तरह से इसको पेस्ट कर लिया है ग्लू गन से।
इसमें जहाँ जहाँ आपको लग रहा है कि आपको इसको पेस्ट करना है और डबल आ रहा है icecream stick, तो आप वहाँ वहाँ इसको पेस्ट करिए जिससे ये अच्छी तरह से पेस्ट हो जाए और निकले नहीं। तो ये देखिए मैंने रेडी कर लिया है। फ्लावर्स घर पे पड़े थे तो मैंने सोचा कि इस पे फ्लावर्स लगाते हैं तो ये और भी अच्छा लगेगा। तो मैंने ये फ्लावर लगाए हैं, वाइट और पिंक का था मेरे पास तो मैंने उसको यूज़ किया है। आपके पास जो अवेलेबल हो आप उसे लगा सकते हैं, या आप इस पर और भी कर सकते हैं कि आप मिरर भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास ट्रायंगल शेप के मिरर या जो आ, मतलब मिरर अगर आपके पास सर्कल वाले भी हैं तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल मिरर्स। तो मैंने ये बट मेरे मुझे लगा कि फ्लावर यूज़ करते हैं क्योंकि मिरर मैं बहुत यूज़ करती हूँ ऑलरेडी, तो मैंने कुछ कुछ अलग करते हैं तो मैंने यूज़ किए आप आपके फ्लावर्स। तो ये फ्लावर तो रेडी हो गया, अब मैंने इसके लीव्स भी लगानी है। तो कुछ इस तरह से हम लीव्स को भी अटैच कर देंगे जिससे ये सुंदर लगे। ये मेरी लीव्स सो लग गई हैं। तो अब ये देखिए हमारा बन के रेडी हो चुका है। आप इसे अपने लिविंग रूम में लगा सकते हैं, बेडरूम में चाहें तो वहाँ लगा सकते हैं, जहाँ भी आपको लगता है कि आपके पास स्पेस है और ये बहुत सुंदर लगने वाला है तो आप उसे लगा सकते हैं। ये डी I Y मैंने पहले बनाया था, जिसको मैंने आप लोगों को, मुझे वो जो नया डी I Y बनाया है उसको दिखाने के लिए मैंने कहा पहले इसको हटाते हैं, लगाते हैं दूसरा। सो ये देखिए हमारा डी I Y ready हो चुका है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप प्लेन वॉल है और उस पर कुछ प्लेन वॉल है, उस पर अगर कुछ हम इस तरह का लगाते हैं तो वो बहुत ही सुंदर लगने वाला है। सो प्लीज़ बताइएगा कैसा लगा। Thanks for watching, bye bye.